नमस्कार, मैं हूँ राजा गुप्ता और स्वागत करता हूँ आपका बी हेल्पर यूट्यूब चैनल पे। तो एक जो है ज़रूरी सूचना आया हुआ है Jharkhand में आपका ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा अबुआ आवास को लेकर। तो abua awas yojana को लेकर एक बहुत बड़ा जो है रिपोर्ट आया है, खबर आया है, जिसे जानना आपके लिए ज़रूरी है। और इस योजना के बारे में मैं आपको वीडियो के अंत में बहुत ही खास चीज़ बताऊंगा, जिसे जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, अगर आप भी अबुआ आवास का लाभ पाना चाहते हो तो। तो चलिए क्या कुछ दिया हुआ है मैं पहले आपको बता देता हूँ। तो देखिए, जैसा कि मैं आपको लगातार बताते आ रहा हूँ कि Jharkhand में abua awas yojana को शुरू किया गया है, जिसके तहत 2023-24 में 2 लाख लोगों को आवास दिया जाएगा। और यह आवास का जो है जिला वाइज पूरा डाटा निकल कर आ गया है कि टोटल टारगेट कितना दिया गया है, कौन सा जिला में, जिनमें एस टी एस सी को कितना प्रतिशत दिया जाएगा, जो माइनॉरिटी है उन्हें कितना प्रतिशत दिया जाएगा, ओबीसी को कितना दिया जाएगा, जनरल को कितना दिया जाएगा। तो आप यहाँ पर जिला वाइज जो है लिस्ट भी देख सकते हो, जहाँ पर सारा चीज़ जो है वो क्लियर किया गया है। और इसके बाद मैं आपको बहुत ही खास चीज़ बताने वाला हूँ इसी योजना के बारे में, तो आप वो चीज़ मिस एकदम नहीं कीजिएगा। तो देखिए, पहला नंबर पे क्या दिया हुआ है, बोकारो। बोकारो में टोटल जो टारगेट दिया हुआ है वो 8608 लोगों को आवास दिया जाएगा, जिनमें 4304 जो है एसटी और एससी को दिया जाएगा। देखिए, 50% भले ही एसटी और एससी को आरक्षण यहाँ पर दिया गया हो, मतलब टारगेट में से 50% दिया जा रहा हो, लेकिन इनमें जो है आधा आपका बंटवारा हो जाएगा एसटी को और आधा जो बंटवारा हो जाएगा वो एससी को हो जाएगा। तो इस बात को भी ध्यान पे रखना है, जो आपको कोई और लोग नहीं बताया होगा अगर वीडियो इसके बारे में कोई और बनाया हो तो। फिर इधर देखिए, जो माइनॉरिटी है उन्हें 10% दिया जाएगा, तो बोकारो में आपका 860 लोगों को मात्र आवास दिया जाएगा। वहीं ओबीसी का बात करें तो 35% ओबीसी को आवास दिया जाएगा, जिनमें से 3013 ओबीसी को आवास दिया जाएगा। वहीं जनरल का बात करें तो 431 लोगों को आवास दिया जाएगा, जो 5% होता है। तो उसी प्रकार से चतरा में जो है आपका 7820 आवास जो है टोटल टारगेट दिया गया है। और आप परसेंटेज वाइज जो है सबका अनुमान लगा सकते हो, या यहाँ पर जो डाटा दिया गया है उसे देख सकते हो। मैं आपको टोटल टारगेट हर जिला का बता देता हूँ, बाद बाकी आप जो है डाटा खुद से देख लीजिए। और अगर इसे पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा, आप जाकर ज्वाइनिंग लीजिए, इस पीडीएफ को डाउनलोड करके अच्छे तरह से देख लीजिए। देवघर का बात करें तो 9847 लोगों को आवास दिया जाएगा, टोटल टारगेट रखा गया है। धनबाद में 8973 टारगेट रखा गया है। दुमका में 9827 रखा गया है।
ईस्ट सिंहभूम का बात करें तो आठ हज़ार एक सौ अड़तीस रखा गया है। गढ़वा का बात करें तो दस हज़ार तीन रखा गया है। गिरिडीह में सत्रह हज़ार आठ सौ साठ टारगेट रखा गया है। और गिरिडीह में जो ज़्यादा टारगेट रखा गया है वो इसलिए रखा गया है कि गिरिडीह में आपका ओबीसी की संख्या ज़्यादा है, इसलिए वहाँ पर जो है ज़्यादातर ओबीसी को आवास का लाभ मिले, इसलिए यहाँ भी टारगेट बढ़ाया गया है। फिर इधर अगर बात करें गोड्डा का तो नौ हज़ार नौ सौ बहत्तर रखा गया है। गुमला में सात हज़ार छः सौ तिरसठ रखा गया है। हजारीबाग में ग्यारह हज़ार छः सौ अड़तालीस टारगेट है। जामतारा में पाँच हज़ार सात सौ ग्यारह है। खूंटी का बात करें तो तीन हज़ार आठ सौ सतासी है। कोडरमा में चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे है। लातेहार में पाँच हज़ार तीन सौ नवासी है। लोहरदगा में तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस है। पाकुड़ में छः हज़ार छः सौ उनचास है। पलामू में तेरह हज़ार छः सौ इक्यासी है। रामगढ़ में चार हज़ार दो सौ छत्तीस है। रांची में तेरह हज़ार दो सौ छब्बीस है। साहिबगंज में सात हज़ार नौ सौ ग्यारह है। फिर आपका सरायकेला में छः हज़ार चार सौ सैंतीस है। सिमडेगा में चार हज़ार चार सौ चवालीस है। अगर वेस्ट सिंहभूम का बात करें तो दस हज़ार दो सौ बावन है। तो इतने लोगों को जो है प्रत्येक जिला वाइज आपका आवास मिला जाएगा, जिनमें S T, S C, minority, OBC, general को भी दिया जाएगा। तो टोटल जो आवास है देखिए कितना मिलने वाला है। टोटल जो आवास का टारगेट है दो हज़ार तेईस चौबीस में वो दो लाख रखा गया है। एक लाख एस सी एस टी को मिलेगा, बीस हज़ार माइनॉरिटी को मिलेगा, सत्तर हज़ार ओ बी सी को मिलेगा और दस हज़ार जो है जनरल को मिलेगा। तो इतना आवास मिलेगा। अब ये आवास आपको किस प्रकार से मिलेगा तो हम लोग इसी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए, जिन किसी ने भी abua awas yojana के तहत जनता दरबार पे जाकर आवेदन किए हैं तो अभी वो लोगों का वेरिफिकेशन किया जा रहा है कि आवेदक सही रूप से उस गांव में निवास करते हैं या नहीं करते हैं। एक बार हाउस वेरिफिकेशन अभी हो जाएगा, फिर आपका आगे जाकर एक ग्राम सभा बैठाया जाएगा। ग्राम सभा में वैसे लोगों का ही चयन किया जाएगा जो आवास पाने के योग्य है। अगर कहा जाए तो जो लोग अपने गांव से बाहर रहते हैं या जिनका पक्का का मकान है तो उनका आवास मिल पाना मुश्किल है, क्योंकि ग्राम सभा में अगर गलत तरीके से लोगों को चुना जाता है तो उनमें कोई भी अपना आपत्ति दर्ज कराकर उस ग्राम सभा को रद्द भी करा सकता है। तो यह हमेशा याद रखिए, अगर आपके साथ गलत होता है तो आप इनके खिलाफ जो है आप आगे कार्रवाई भी करवा सकते हैं और जो भी आगे चीज़ें निकल कर आएगी वो सारा का अपडेट इसी वीडियो पे मिलेगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो पे किसी और अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।